आपके लोज की तरफ तो हम माल लोज खोज करते हैं आपके पास आ गया अब naming कैसे करेंगे तो सबसे पहले mention चुनेंगे mention आपके क्या होगी state chain तो यह आपके पास state chain आगी ठीक है इस पे कितने इस पे दो लगे हुए है ये भी branch chain होगी और ये भी क्या होगी आपके लिए branch chain होगी तो सबसे पहले आपको क्या करना है branch chain को लिखना है फिर numbering करनी है next number पे इदर से जाओगी तो 1 and 2 इदर से जाओगी तो 1 and 2 2 पे आ रही है 2 पे कितने हैं 2 2 के लिए अब ऐसे 2 branch chain लगी हूँ तो 2 के लिए क्या लगाएंगे die ठीक है तो 2, 2 die methyl 2, 2 die methyl 2 के लिए 2 die 1 के लिए mono 2 के लिए die 3 के लिए tetra sorry 3 के लिए try और 4 के लिए tetra 2, 2 die methyl आप क्या गितने कारवन है 1, 2, 3 3 कारवन के लिए आप क्या यूज़ करते हो 2, 2 die methyl propane ठीक है आप इस बात का अधर रखेंगे branch chain जितने position पे जितनी बार है आपको उतनी बार लिखेंगे same numbering के बीच में कॉमाज alphabet start ओने से पहले numbering के बाद में dash और उसके बाद अपनी naming को आप continue करेंगे ठीक है इस बात का आप अधर रखेंगे फिर हम next practice कर लेते हैं थोड़ा सा CS3 CS2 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 एक number carbon पे इस बाद में ने CS3 इस बाद में ने CS3 फिर बाद में CS2 और फिर हमारा आता है CS2 और फिर आता है CH3 ठीक है तो होई 1,2,3,4,5 1,2,3,4 चार से आप देखो इदर से कर रहे हैं तो 5 पे इदर से कर रहे हैं तो कहां प्यार है 5 पे इदर से कर रहे हैं 1,2,3,4 यहां कितने प्यार है 4 प्यार है तो हमें इस 4 वाले को क्योंकि nearest number पे देने तो हमें इस बात की तरह focus करना है focus करते हैं हम क्या करते हैं continue करते हैं और इस continue में क्या लेगे 4 नमबर पे 4 नमबर पे 4, 4 ठीक है नमबरीं के बीच में फिर डाइ मिथाइल डाइ मिथाइल कितने carbon है total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह इदर से count करो इदर से 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 के लिए क्या लगाते हैं oct ठीक है तो इसके लिए क्या लगेंगे oct single bond formation है तो क्या लगेंगे octane ठीक है यह इसकी क्या हो जाएगी nomenclature हो जाएगा 4, 4 डाइ मिथा है octane अच्छा अब बाई क्या ब्रांच यह नहीं प्रिफिक्स में आते हैं नहीं अब बात कर लेते हैं अब फॉंक्शनल ग्रूप की जो कि मैंने लास्ट लेक्चर में इससे पहले लेक्चर में आप लोगों को बताए था कि बई कौन कोन से आपकी प्रिफिक्स यहां पर यूज की जाते हैं अजएप प्रिफिक्स फार्म के अदर ठीक है जो除 crush होते हैं तो सबसे पह्ली बात हैलोजन एक ही कोई करेंगे हैलोजन में कौन कौन सा आएंगे fluorine, chlorine, bromine and iodine इनको हम as a prefix use करेंगे इनका जो use होगा use as a prefix ठीक है, दूसरा आपके पास कौन से हैं, ये वाले, L-K-A group L-K-L-A group जो use करेंगे, वो क्या होगा use as a prefix इसका जो use करेंगे, वो हम as a prefix उसका जो use करेंगे, अच्छा, इनके अंदर भी जो position होगे, इसमें एक बात क्या द्यान रखेंगे इफ, आप एक remainder point डालेंगे इसके अंदर ठीक है, मैं लग देता हूँ, वैसे भी कि वो आपके लिए बड़ा important काम आएगा, अब उस पर फिर हम practice करेंगे, और practice के साथ जाथ हमें इस बात का द्यान रखना है ठीक है, practice के लिए हमें आप लोगों को लिए देता हूँ, यह आपको हमेशा no down करके रखना है ठीक है, और जब जब normal के चाप करेंगे, तो इस point को सबसे पहले remainder कर लेंगे, ठीक है, if same group of carbon and halogen attach on main chain use as a alphabetic alphabetic order for IOPs naming बही जब भी आप IOPs naming करोगे तो द्धान रखना, जब एक ही group के element आज़े, जैसे एक group कौन सा, जैसे halogen वाला, fluorine, chlorine boiminate, यह आ गई numbering किसकी पहले आ रही है वो matter नहीं करता, पर alphabetic order में कौन पहले आ रहा है, पहले आपको उसको लिखना पड़ेगा, इस बात का आप specially प्रेफिक्स में तो यूज होंगे होंगे, बट इन में जैसे ethyl, methyl, e, m, e पहलाता है या m पहलाता है, तो e पहलाता है तो पहले इसको लिख होगे, यह जैसे methyl और propyl, तो m पहले रहेगा या, p पहले रहेगा, तो इसमें से जो alphabetic order पहले रहेगा तो उसको पहले लिखोंगे, ठीक है, एक्जाम्पल से हम इसको क्या कर लेते हैं वाड, डिस्कस करते हैं, तो हमें और यह समझ में आ जाएंगे, ठीक है, आप तो यह याद हो गई होंगी, ठीक है, फॉर्ण से करने से पहले, वर्ड रूट अपने टेबल साथ लेके बैठे ह फंक्स्रूप को साथ लिखे बैठे हैं क्योंकि जितनी बार-बार प्रैक्टस करोगे वो चीज़े आपको एक बार रिमाइंड हो जाएंगे रिमाइंड होने के बाद आपको लिखने ही जो तने वैसे दिमाग में वह चीज़े सारी साथ हो जाएंगे कि कौन prefix रहे है कौन sufix है कि इसको पहले लिखें कि इसको बात में लिखें सबसे पहले इनको सारा एक hint के base पे पेज़ पे इक सारे structure बना लें कि यह हमारे function route है इनको आज़े prefix उज़ ज़िएक है इनको इसके प्रैपक्स के ज़ाता है फिर भी doubt रहता है तो comment section वे आप मुझे बताएं उसके असाब से हम एक doubt वीडियो हम आप लोगों के लिए बना देंगे ठीक है और एक normal कीज़र पर आप लोगों को एक assignment मिल जाएगा जिसको आपको practice करनी है और वो आपको और सब लोग में submit करना है ठीक है तो बात कर लेते हैं जैसे CH3, CH2 और CH इस पर मैंने लगाया यहां पर BR फिर मैंने discuss कि हैं आपर CS2, CH फिर मैंने लगाया यहां पर पहले एक ही पर काम करेंगे CH2 और CH3 हमने बना देया आप देखो यह आपके पास कहा होगा as a prefix यह आपके पास क्या होगी यह आपके पास होगी main chain और यह आपके पास क्या हो गया branch chain ठीक है पर यह branch chain के साथ सथ function group भी है तो हम branch chain को जैसे preference पहले देते थे तो उसी प्रकार function group को भी हम preference पहले ही देंगे तो पहले दिन का मतलब क्या position 1,2,3,1,2,3,4 तो numbering हम यहां से करेंगे इस तरफ से तो 1,2,3 तीन number प्यारा 3 bromo प्यारा है तो carbon कितने हैं 1,2,3,4,5,6,6,6 carbon यह लिए क्या लगाते है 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 ठीक है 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 ठीक है यह होगी सिंपल ने ठीक है अब बात करते हैं नेक्स के जिसमें more than two जो हमारे point हमने डिस्कॉस किया था CS3,CH जैसे मैंने इस पे लगा CL CS2, CS2,CHBR CS2, CS2, CS2 and CH3 carbon change जितने दाब बना सकते हो जितने आपके पास number of carbon होगे तने लबी चान बना लोगा आपको यह दिक्कत नहीं देगा जाए है अब देगो यहां से नमरी करता हो तो इसके नमरी कहते है 1,2,2,3,4,5 इसके आरी पांच number पे इदर से करता हूँ 1,2,3,4,5 इसके से नहीं आ रही है 5 नमर पे 6,7,8 इसके आरी है 8 पे अब तो नेर्स नमर कौन से होगे नेर्स नमर आप पता है यह 2,5 हुए या 8,5 हुए ठीक है पही 5 या 8 ले या 2,5 ले कौन सा नमर चुटा होगा तो नमरी यहां से करेंगे अब इसमें नमरी करता हूँ तो क्लोरिन पहले आ रहा है ठीक है और क्या है B,R, ब्रोमियम बात म में आ रहा है ठीक है अब इसके हिसाब से नमरी करता हूँ तो यह दो नमबर पे इसको पहले लिखना चाहिए पर यह दोनों क्या है एक ही ग्रूप के अलेमेंटर दोनों हैलोजन्स है अब इन हैलोजन्स में क्या चलेगा अलफाबेट इगोडर चलेगा अलफाबेट इग प्रोमो ठीक है कितने नमर पे टू पे टू क्लोरो कितने कार्बन्स आपके पास हैं वन तू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन नो मतलब नन एन नन एन न क्योंकि सब में सिंगल बॉंड फोर्मिशन बॉंडिंग का विससे दान रखेंगे बॉंडिंग के नमें के बारे में कुछ पॉइंट होंगे वह हम आपसे डिस्कुस करूंगा ठीक है तो फाइव क्लोरो फाइव प्रोमो टू क्लोरो और नन एन यह वर्ड उट आ गया बॉंडिंग आ गई और यह आपके पास आ गई कौन से यह वाले प्रैमरी फॉंच्छनल गूप ठीक है इस बा यहाँ पर आ गया मेरे पास CHC2H5 यहाँ पर आ गया फिर CS2 CS2 एंदा CS3 अब नमबरी करते हैं यहाँ से 12 यह दो नमबर पर 3 4 1 2 3 4 यह आ गया मेरा 5 नमबर पर 6 7 8 8 कारबन है इधर से करता हूं 1 2 3 यह आ गया यहाँ पर 4 पर 5 6 7 यह आ गया 7 नमबर पर अब देखो 2 & 5 लेक लगे चुलो वह जोटा है वो आपखो समझदार हो कि 2 & 5 चोटा होगा अब दो यह भी आपके पास क्या हो गया अब दिको यह वाले आपके पास आगए वी मेंजिन थीक है यह वाला और यह वाला दोना आपके पास क्या हैं primary functional group ऐक जो इसको already role play कर रहे हैं कि इसका branch chain पर यह लोग role play कर रहे हैं ठीक है तो इसको लिखेंगे तो पहले methyl आता है इसको लगते हैं तो पहले इथाइल आता है अब पहले किसको लिखूं क्योंकि दोनों same group के element है देखो इथाइल आ जाता है ब्रोमिम आ जाता है तो different group के element आ जाते हैं अब यहाँ पर क्या है same यह भी same क्या आ गई और यह भी same क्या आ गई तो उस condition में हम क्या कर सकते हैं तो alphabetic order use कर सकते हैं alphabetic order हम use कर रहे हैं यह methyl तो M पहले आता है यह इथाइल तो E पहले आता है तो पहले इथाइल टू मिथाइल फाइव इथाइल टू मिथाइल कितने कारवन है आठ आठ के लिए कर रहेंगे ओक्ट एल ओक्ट एल ठीक है यह आपनी क्या हो जाएगी normal nature इस तरीके से आप यहां ते practice करेंगे फिर हम बात करेंगे second functional group की और second functional group के साथ-साथ फिर हम practice करेंगे कि अपने bonding के साथ भी कि किस bonding को preference पहले देनी है और किस को preference हमें बाद में देनी है हम उसका ध्यान रखेंगे फिर भी किसी को यदि कोई doubt रहता है तो वो आप उसे discuss कर सकते है doubt section के अंदर ठेक है और comment के अंदर भी यदि किसी को practice की कमी रहते तो मैं एक डॉक सेक्शन पर व